सबसे पहले इस टाइटल को देखते हैं, नो रूम फॉर कॉम्प्लासेंसी। देखो, कॉम्प्लासेंसी का मतलब होता है एक ऐसी अवस्था जहां आप संतुष्ट हो जाते हो। इस एडिटोरियल में हम बात करेंगे कि ठीक है, भारत में हमने जो है कोरोना वायरस के खिलाफ प्रयास किए हैं, हमारा वैक्सीनेशन प्रोग्राम जारी है, लेकिन संतुष्ट होने के लिए बिल्कुल भी जगह नहीं है, यानी कि हमें संतुष्ट होकर नहीं बैठ जाना है, कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई को जारी रखना है। नो रूम, बिल्कुल जगह नहीं है इस बात के लिए, कोई गुंजाइश नहीं है कि हम संतुष्ट होकर बैठ जाएं। Omicron's mild nature is more due to the protection offered by vaccine. देखो, ओमाइक्रॉन ये क्या है, कोरोना वायरस का एक परिवर्तित रूप है Omicron, Omicron variant. Mild nature, देखो एक तो होता है स्ट्रॉन्ग नेचर, बहुत ही ज़बरदस्त प्रभाव, एक होता है बहुत ही हल्का प्रभाव। माइल्ड नेचर हम बोलते हैं बीच की अवस्था, कि भाई ज़्यादा कठोर भी नहीं है, ज़्यादा हल्का भी नहीं है ना, माइल्ड। तो Omicron's mild nature is more. तो ओमाइक्रॉन वायरस भारत में भी जो है फैल रहा है, लेकिन इसका जो नेचर है वो हल्का देखने को मिल रहा है हमें, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को नहीं मिल रहा। ऐसा क्यों है? इज मोर, ऐसा इसलिए है ड्यू टू द प्रोटेक्शन का मतलब है रक्षा, प्रोटेक्शन बचाव, ऑफर्ड बाय वैक्सीन, कि वैक्सीन के द्वारा जो प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया गया है उसके कारण ऐसा है कि ओमाइक्रॉन का जो नेचर है वह ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र नहीं आ रहा है ना, माइल्ड नज़र आ रहा है। India recorded its first death caused by Omicron, कि भाई भारत में पहली मौत दर्ज की गई ओमाइक्रॉन के कारण। कब? In a fully vaccinated person, एक व्यक्ति था जो कि पूरी तरीके से वैक्सीनेटेड था। तो ये व्यक्ति कहाँ से था? राजस्थान से। On the last day of 2021, तो 2021 के लास्ट दिन राजस्थान में एक व्यक्ति जो कि पूरी तरह से वैक्सीनेटेड था उसकी मृत्यु हुई ओमाइक्रॉन के कारण। The 73 year old man, इस व्यक्ति की उम्र थी 73, विथ कोमॉर्बिडिटीज़। कोमॉर्बिडिटीज़ का मतलब होता है एक से अधिक बीमारियां होना। जब आपको एक से ज़्यादा बीमारियां होती ना उसको बोलते हैं कोमॉर्बिडिटीज़। तो ये जो 73 वर्षीय व्यक्ति था with comorbidities had tested positive on December 15। तो दिसंबर 15 को जो है जब टेस्ट किया गया था तो उसमें कोरोना पॉजिटिव पाया गया था, है ना। ये व्यक्ति ओमाइक्रॉन जो है पाया गया था इस व्यक्ति को 15 दिसंबर को। Preliminary evidence from South Africa and the UK, कि भाई जो प्राथमिक प्रमाण हमारे पास आए हैं, है ना, प्रिलिमिनरी एविडेंस, जो भी प्राथमिक प्रमाण हमारे पास आए हैं, जो प्राथमिक प्रमाण उपलब्ध हुए हैं साउथ अफ्रीका से और यूके, है ना, ब्रिटेन से, सजेस्ट, वे इस बात को बताते हैं that unlike the delta variant, unlike का मतलब है के समान नहीं, यानी कि ये जो ओमाइक्रॉन है डेल्टा वेरिएंट के समान नहीं है।
A majority of people with Omicron, a majority of people है ना, कि भाई लोगों की एक बड़ी संख्या विथ ओमाइक्रॉन है जो कि ओमाइक्रॉन से प्रभावित हो रहे हैं, particularly in the fully vaccinated, खास करके ऐसे लोग जो कि पूरी तरीके से वैक्सीनेटेड है, यानी कि जिनको दोनों वैक्सीनेशन लग चुकी है ना, दोनों डोज जिनको मिल चुकी है और वे ओमाइक्रॉन से अगर प्रभावित हो रहे हैं तो एग्जिबिट, ऐसे लोग प्रदर्शित करते हैं क्या, ओनली माइल्ड डिसीज। तो ऐसे लोग जिन्हें दोनों डोज कोरोना वायरस की, कोरोना वायरस वैक्सीन की लगाई जा चुकी है और उनको अगर ओमाइक्रॉन प्रभावित कर रहा है तो उनमें हल्के लक्षण देखने को मिलते हैं ना, only mild disease. Hospitalisation is relatively less among the vaccinated, ऐसे व्यक्ति जो कि वैक्सीनेटेड हैं, है ना, ऐसे व्यक्ति जो कि वैक्सीनेटेड हैं जिनको वैक्सीन लगाई जा चुकी है तो उन्हें हॉस्पिटल की कम ज़रूरत पड़ रही है। हॉस्पिटलाइजेशन इज रिलेटिवली लेस, है ना, तुलनात्मक रूप से कम है अमंग द वैक्सीनेटेड, है ना, यानी कि जिन लोगों को वैक्सीन लग चुकी है उनमें अगर हम बात करें तो अगर उन्हें ओमाइक्रॉन जो है प्रभावित करता है तो हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत तुलनात्मक रूप से कम पड़ती है। A huge percentage of the population, कि जनसंख्या के एक बड़े, है ना, ह्यूज का मतलब होता है विशाल, बड़ा, a huge percentage of the population in India was infected when the delta variant raged last year. देखो रेज का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा प्रचंड हो जाना, किसी चीज़ की तीव्रता जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है उसको बोलते हैं रेज। तो a huge percentage of the population, कि भारत की जनसंख्या का एक बड़ा जो हिस्सा है वाज इन्फेक्टेड, वह प्रभावित हुआ था। कब? When the delta variant raged last year, कि पिछले साल जब कोरोना वायरस का डेल्टा रूप बहुत ही प्रचंड तरीके से फैला था तो एक बहुत बड़ा हिस्सा भारत का प्रभावित हुआ था। Studies from other countries have shown, कि भाई अन्य देशों से जो स्टडीज़ की गई हैं, अन्य देशों में जो अध्ययन हुए हैं, उन्होंने इस बात को दिखाया है, उन अध्ययनों ने, that such people might enjoy the same level और even better protection from severe disease than fully vaccinated people. कि भाई अन्य देशों में जो अध्ययन हुए हैं उनसे ये बात हमें पता चली है कि ऐसे व्यक्ति जो कि डेल्टा वेरिएंट से, जो कि डेल्टा वेरिएंट से प्रभावित हुए थे, might enjoy the same level और इवन बेटर प्रोटेक्शन। माइट मतलब चांसेस बनते हैं, एंजॉय का मतलब है लाभ उठाना, एंजॉय द सेम लेवल और even better protection. Severe disease का मतलब होता है गंभीर बीमारी। एडिटोरियल कहता है कि जो डेल्टा वेरिएंट से प्रभावित हुए थे और ठीक हो गए उनको भी बिल्कुल वही प्रोटेक्शन मिलती है, है ना, यानी कि उनको भी गंभीर बीमारी होने का खतरा कम है देन फुल्ली वैक्सीनेटेड पीपल। कि fully vaccinated people, fully vaccinated जो लोग हैं उनकी तुलना में वे लोग जो कि डेल्टा वेरिएंट से प्रभावित हुए थे वे भी जो है बेहतर प्रोटेक्शन सीवियर डिसीज से इंजॉय कर सकते हैं, है ना। कुल मिला के एक अगर भाई आप भी डेल्टा वेरिएंट की चपेट में आ गए थे ना तो चांसेस हैं, और अगर आप बच भी गए, डेल्टा वेरिएंट ने आपको प्रभावित किया और आप ठीक हो गए, तो चांसेस है कि आपकी इम्यूनिटी अच्छी हो चुकी है, तो आपको भी वही प्रोटेक्शन मिल सकता है जो अन्य लोगों को वैक्सीनेशन से मिल रहा है ना। इस तरह की अध्ययन हमारे सामने आए हैं। Hybrid immunity achieved through full vaccination in people who have been previously infected. देखो हाइब्रिड का मतलब होता है मिश्रित। अब देखो एक बार आपको कोरोना वायरस के डेल्टा वेरिएंट ने प्रभावित किया और आप उससे ठीक भी हो गए, तो इसका मतलब है आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हुई। इसके बाद में आपने वैक्सीन भी लगवा ली, तो इसका मतलब है आपकी जो इम्यूनिटी है, आपकी जो रक्षात्मक ताकत है शरीर की, वह हाइब्रिड हो गई, मिश्रित हो गई। एक तो डेल्टा वेरिएंट्स पे भी आपने विजय पा ली, दूसरा आपने वैक्सीन लगवा ली, तो इस तरह की जो इम्यूनिटी है आपकी अचीव्ड, जो कि प्राप्त की गई थ्रू किसके माध्यम से, फुल वैक्सीनेशन है ना, पूर्ण टीकाकरण के माध्यम से, इन पीपल ऐसे लोगों में, हु हैव बीन प्रीवियसली का मतलब है पहले, इन्फेक्टेड यानी कि ऐसे लोग जो पहले वायरस से प्रभावित रहे हैं और उनमें वैक्सीनेशन के माध्यम से हमने इम्यूनिटी अचीव की है, है ना। Offers the highest level of protection, तो इसके माध्यम से, ऑफर का मतलब है प्रदान करना, मिलना, highest level of protection against severe disease. Severe का मतलब है बहुत ही ज़्यादा गंभीर। तो इसके माध्यम से क्या है कि जो बहुत ही ज़्यादा गंभीर बीमारी है उसके खिलाफ सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन हमें मिलता है। As several studies outside India show, as जैसा कि हम देखते हैं, कई, सेवरल का मतलब है कई, कई सारे अध्ययन जो कि इंडिया के बाहर हुए हैं वे तो कम से कम ऐसा ही दिखाते हैं। With vaccination picking up speed after the second wave peaked in India. देखो पीक का मतलब होता है बिल्कुल शिखर पे पहुंच जाना, है ना, बिल्कुल चोटी पे पहुंच जाना, बहुत ज़्यादा मात्रा में हो जाना किसी चीज़ का, पीक एकदम शिखर को छू लेना। With vaccination picking up speed, कि भाई जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है, टीकाकरण का प्रोग्राम है, अपनी रफ्तार को पकड़ रहा है। पिकिंग अप स्पीड का मतलब अपनी चाल पकड़ रहा है, यानी कि वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो है उसकी स्पीड बढ़ती जा रही है। After the second wave peaked in India, कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर बिल्कुल पीक पे आ गई थी भारत में ना, उसके बाद में, उसके बाद में हमारा जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है ये अपनी चाल पकड़ रहा है। A significant percentage of the fully vaccinated Might possess hybrid immunity significant percentage, कि भाई सिग्निफिकेंट का मतलब है एक बहुत ही अच्छी मात्रा, a significant percentage of the fully vaccinated, कि ऐसे लोग जो कि फुली वैक्सीनेटेड हैं उनके, उनका एक बड़ा परसेंटेज जो है माइट चांसेस बनते हैं पजेस। पजेस का मतलब होता है भाई जैसे आप बोलते हो कि आपके पास में क्या है, है ना, कोई चीज़ आपके अधिकार क्षेत्र में होती है, आपके पास में होती है, उसको बोलते हैं पजेस, है ना, आपकी पजेशन होती है वो पजेस। हाइब्रिड का मतलब हो गया मिश्रित, है ना, इम्यूनिटी, आपकी शरीर की जो है प्रतिरक्षा, प्रतिरक्षा, आपके शरीर की रक्षात्मक पावर। तो एडिटोरियल कहता है कि भाई भारत में चांसेस ज़्यादा हैं कि एक बड़ा परसेंटेज भारत में हो सकता है जो कि पूरी तरीके से वैक्सीनेटेड हैं और उनके पास हाइब्रिड इम्यूनिटी है। यानी कि क्यों? क्योंकि कोरोना वायरस की सेकेंड वेव के दौरान जो है ज़्यादातर इंडियंस प्रभावित हुए थे, फिर वे ठीक भी हो गए, तो उनकी इम्यूनिटी जो है स्ट्रांग हुई और अब जो है उन्होंने वैक्सीनेशन भी ले लिया है, तो कुल मिला के आप कह सकते हैं कि भाई उनकी जो है हाइब्रिड इम्यूनिटी है उनके पास। Even a single dose of an M R N A vaccine, यहाँ तक कि अगर हम बात करें सिंगल डोज की भी अगर हम बात करें ना M R N A vaccine, कि भाई किसी ने वैक्सीन का सिंगल डोज भी ले लिया है इन प्रीवियसली इन्फेक्टेड पीपल, कि कोरोना वायरस की सेकेंड वेव के दौरान भारत में जो लोग प्रभावित हुए हैं ना, प्रीवियसली इन्फेक्टेड पीपल, जो लोग जो है संक्रमित हुए और उन्होंने एक वैक्सीन भी ले ली है, एक वैक्सीन का डोज भी ले लिया है, तो ऐसा पाया गया has been found to induce. देखो इंड्यूस का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को अंदर डाल देना है ना, जैसे आपने इंजेक्शन डाल दिया, किसी इंजेक्शन के माध्यम से दवाई डाल दी, इंड्यूस है ना, a high level of hybrid immunity. तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ऐसे व्यक्ति जो कि वायरस से संक्रमित हुए, बाद में ठीक हो गए और उन्होंने अगर एक डोज भी ले ली है, है ना, वैक्सीन की एक डोज भी ले ली है, तो उसके माध्यम से हैज़ बीन फाउंड, ऐसा पाया गया है कि वह एक डोज जो है वह क्या डाल सकती है, a high level of hybrid immunity. तो उस एक डोज के माध्यम से भी व्यक्ति में हाइब्रिड इम्यूनिटी का उच्च स्तर विकसित हो सकता है। If vaccination coverage with at least a single dose has already crossed 90% in those above 80 years, कि वे लोग जो कि 18 वर्ष से अधिक उम्र के हैं उनके बीच में इफ वैक्सीनेशन कवरेज, कि भाई हम लगातार वैक्सीनेशन कवरेज बढ़ाते जा रहे हैं, with at least a simple dose has already crossed 90% in those, है ना, कि भाई 90% से ज़्यादा लोग जो हैं हमने कवर कर दिए हैं जो कि 18 साल से अधिक उम्र के हैं, है ना, कम से कम 90% से ज़्यादा लोगों को जो है एक डोज तो मिल ही चुका है वैक्सीनेशन का।
द रोल आउट, देखो रोल आउट का मतलब होता है किसी भी स्कीम को पब्लिक के लिए लेके आना। रोल बैक का मतलब होता है उस स्कीम को, उस योजना को वापस ले लेना। रोल आउट का मतलब पब्लिक के लिए किसी चीज़ को सार्वजनिक कर देना। तो the roll out of vaccines for adolescents, adolescents का मतलब होता है किशोर, जो कि टीन, टीन बच्चे जो होते हैं ना उनको बोलते हैं एडोलेसेंट्स। जैसे कि 15 से 18 वर्ष के जो बच्चे हैं एडोलेसेंट्स कहलाते हैं। तो the roll out of vaccine for adolescent will widen, widen का मतलब है और विस्तृत कर देना, और चौड़ा कर देना। वाइडन द प्रोटेक्टिव नेट है ना, रक्षात्मक जो कवच है हमारा, रक्षात्मक जो जाल है, है ना, प्रोटेक्टिव नेट जो है हमारा, वह और, और ज़्यादा विस्तृत हो जाएगा। The roll out of vaccines कि भाई ठीक है 90% से ज़्यादा 18 वर्ष से अधिक उम्र के जो व्यक्ति हैं वो हमने कम से कम सिंगल डोज के माध्यम से कवर कर दिए हैं। अब ये जो एक और हमने सार्वजनिक घोषणा की है ना, जो एडोलेसेंट्स हैं उनके लिए वैक्सीन के लिए जो हमने सार्वजनिक घोषणा की है, उसके माध्यम से क्या होगा, जो प्रोटेक्टिव नेट है कोरोना वायरस के खिलाफ, जो सुरक्षात्मक जाल है, वह और ज़्यादा विस्तृत हो जाएगा। But immaterial of the protection conferred, but immaterial है ना, इमटेरियल का मतलब है इस बात की परवाह किए बगैर, of the protection conferred, conferred का मतलब है प्रदान करना किसी चीज़ को, है ना, कि भाई लेकिन इस बात की परवाह किए बगैर कि जो भी प्रोटेक्शन वैक्सीन के माध्यम से उपलब्ध हो रहा है, इट इज़ टू अर्ली, ये कुछ ज़्यादा जल्दी हो जाएगा, टू ड्रॉ एनी कंक्लूजन। देखो ड्रॉ कंक्लूजन का मतलब होता है निष्कर्ष निकालना, अबाउट ओमाइक्रॉन्स विरुलेंस। देखो विरुलेंस का मतलब होता है जब हम बात करते हैं ना किसी बीमारी का, किसी बीमारी के विरुलेंस के बारे में, तो विरुलेंस का मतलब होता है हार्मफुलनेस कितनी है उस बीमारी की, वह बीमारी आपको कितना नुकसान पहुंचा सकती है। कोई बीमारी आपको जितना अधिक नुकसान पहुंचा सकती है वह उतनी ही ज़्यादा विरुलेंट है। तो एडिटोरियल यही कह रहा है कि भाई ठीक है, प्रोटेक्शन वैक्सीन के माध्यम से उपलब्ध कराया गया है, लेकिन इसके बावजूद है ना, इनको तो है ना ठीक है जितना प्रोटेक्शन कराया गया है वो ठीक है, वो सारी बातें, लेकिन फिर भी ये कुछ ज़्यादा जल्दी हो जाएगा ये निष्कर्ष निकालना क्या अबाउट ओमाइक्रॉन्स विरुलेंस, कि ओमाइक्रॉन जो वेरिएंट है कोरोना वायरस का, इसकी घातकता कितनी है उसके बारे में कोई भी निष्कर्ष निकालना कुछ ज़्यादा जल्दी हो जाएगा, अभी कुछ कह नहीं सकते। फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के तौर पे अगर हम बात करें, इन द यूएस, अमेरिका में हमें क्या देखने को मिला, the first Omicron related death was, कि पहली ओमाइक्रॉन से जुड़ी हुई जो मौत देखने को मिली was in an unvaccinated person who was previously infected. तो ओमाइक्रॉन से संबंधित जो पहली मौत अमेरिका में देखने को मिली वो देखने को मिली हमें एक ऐसे व्यक्ति में जो कि अनवैक्सीनेटेड था, है ना, जिसको वैक्सीनेशन नहीं लगी थी, एक वैक्सीन, एक वैक्सीन भी जिसे नहीं लगी थी, हु वाज प्रीवियसली इन्फेक्टेड, कि ऐसा व्यक्ति जो पहले कोरोना वायरस से संक्रमित हुआ था और उसे जो, उसे जो है वैक्सीन भी नहीं मिली, एक वैक्सीन भी नहीं मिली, और उसी की व्यक्ति, उसी की मृत्यु हुई ओमाइक्रॉन से, पहली मृत्यु जो हुई।
The time lag between infection and hospitalisation should be another reason. Time lag, time lag का मतलब है एक तरीके से टाइम गैप बिटवीन इन्फेक्शन, कि भाई आप वायरस से संक्रमित हुए और फिर आप कितने दिनों बाद जो है आपको हॉस्पिटलाइज कराया गया, कितने दिनों बाद आपको हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, तो इसमें अगर जो टाइम गैप है वो भी काफ़ी हद तक जिम्मेदार है बीमारी की घातकता को घटाने में या बढ़ाने में। शुड बी अनदर रीजन, दूसरा कारण होना चाहिए why it is too early, कि क्यों ये ज़्यादा जल्दी है टू प्रोनाउंस, है ना, कि कुछ भी कह पाना, प्रोनाउंस का मतलब है स्पष्ट तरीके से कहना। To pronounce any verdict, verdict का मतलब है फैसला, जजमेंट। ऑन द विरुलेंस का मतलब है घातकता, on the virulence of the variant in India, कि वेरिएंट का मतलब है परिवर्तित रूप, है ना, वेरिएंट इन इंडिया, कि कोरोना वायरस के जो भी परिवर्तित रूप हैं उनकी घातकता के बारे में कोई भी डिसीजन हम प्रोनाउंस करें ये बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाएगा, है ना। इसलिए भी क्योंकि मतलब कई फैक्टर काम करते हैं, जैसे अब एक ये फैक्टर भी है कि कोई व्यक्ति इन्फेक्टेड हुआ और उसके बाद में उसे कितने दिनों बाद हॉस्पिटलाइज, हॉस्पिटलाइज कराया गया, तो एक ये भी जो है बहुत ही महत्वपूर्ण कारण, कारण है। तो इस तरह से कई बातें हैं जिनके चलते ये कुछ ज़्यादा जल्दी हो जाएगा कि हम कोरोना वायरस का जो ओमाइक्रॉन रूप है इसके बारे में किसी भी तरह का कोई वर्डिक्ट दें। वल्नरेबल पॉपुलेशन, देखो वल्नरेबल का मतलब होता है ऐसे व्यक्ति जो कि बहुत ही जल्दी बीमारी की चपेट में आ सकते हैं। वल्नरेबल का मतलब है जो बहुत ही कमज़ोर स्थिति में है। Vulnerable populations run a risk of, है ना, रन अ रिस्क ऑफ यानी कि इनको खतरा बना हुआ है। Run a risk of suffering, suffer, suffer करने का मतलब क्या होता है, झेलना, किसी बीमारी से पीड़ित होना। सफ़र के बाद में फ्रॉम लगाते हैं हम प्रेपोजिशन, है ना, from severe disease despite their vaccination status. Vulnerable population का मतलब है ऐसी पॉपुलेशन या ऐसे लोग जो कि बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर स्थिति में हैं, उनको एक रिस्क बनी हुई है, खतरा बना हुआ है, क्या, सफरिंग फ्रॉम, है ना, कि वे झेल सकते हैं, उनको झेलना पड़ सकता है क्या, सीवियर डिसीज। सीवियर का मतलब हो गया बहुत ही गंभीर, है ना, बहुत ही गंभीर बीमारी का उन्हें सामना करना पड़ सकता है, डेस्पाइट के बावजूद, their vaccination status, vaccination status के बावजूद कि भले ही, भले ही उन्हें वैक्सीन लग गई हो, एक लग गई हो या दोनों लग गई हो, इसके बावजूद भी ऐसे व्यक्ति हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा वल्नरेबल हैं, उनका स्वास्थ्य बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, तो उनको एक रिस्क बनी हुई है, एक खतरा बना हुआ है क्या, कि उन्हें गंभीर बीमारी हो सकती है ना, वे ओमाइक्रॉन की चपेट में आ सकते हैं। The unprecedented speed at which Omicron is spreading, unprecedented का मतलब है अभूतपूर्व, जो कि पहले देखने को न मिली हो, है ना। The unprecedented speed at which Omicron is spread का मतलब है फैलना किसी चीज़ का, कि अभूतपूर्व ते अभूतपूर्व गति, जिस गति से ओमाइक्रॉन फैल रहा है इन कंट्रीज, उन देशों में, that have high levels of testing, कि ऐसे देश जहां पर टेस्टिंग का लेवल बहुत ही ज़्यादा है वहां पर भी कोरोना वायरस बड़ी स्पीड से फैल रहा है।
The number of people a single infected person can spread the virus to, and आप देखो और फैक्टर लो, the number of people a single, देखो कोई भी एक सिंगल व्यक्ति है जो कि वायरस से प्रभावित हुआ है ना, can spread the virus to. अब ये सिंगल व्यक्ति जो कि वायरस से प्रभावित हुआ, ये कितने लोगों तक वायरस को जो है पहुंचा सकता है। इसके अलावा and a doubling time of less than three days. अब ये जो ओमाइक्रोन जिस स्पीड से फैल रहा है ना, अब ये मानो कि ये डबल हो जाता है of less than three day, तीन दिनों के भीतर ओमाइक्रोन का अगर एक पेशेंट है तो तीन दिनों के भीतर दो पेशेंट हो जाते हैं, अगले तीन दिनों के भीतर वे चार हो जाते हैं। तो ये है इसका and a doubling time of less than three days कि ओमाइक्रोन वेरिएंट को डबल होने में तीन दिनों से भी कम का समय लग रहा है। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं, आर अ लाउड वार्निंग, ये कुछ ऐसी बातें हैं जो कि एक हमारे लिए एक चेतावनी है। लाउड वार्निंग का मतलब है एक बहुत ही गंभीर चेतावनी। दैट गंभीर चेतावनी ये है कि things can go out of control soon, कि जल्द ही अगर हमने कि अगर हमने सावधानी नहीं बरती तो सून जल्द ही चीज़ें हमारे कंट्रोल से बाहर हो सकती हैं, परिस्थिति हमारे कंट्रोल से बाहर हो सकती है। ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है ना। तो यहाँ तक एडिटोरियल ये बताना चाह रहा है कि भाई ओमाइक्रोन की जो फैलने की स्पीड है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, और यहाँ तक कि ऐसे देश जहाँ पर टेस्टिंग का लेवल काफ़ी हाई है वहाँ भी ओमाइक्रोन बड़ी तेज़ी से फैल रहा है। अब अगर हम अन्य फैक्टर्स को देखें, जैसे कि ओमाइक्रोन से एक व्यक्ति प्रभावित हुआ, ये कितने व्यक्तियों तक जो है ओमाइक्रोन को पहुँचा सकता है, फैला सकता है। इसके अलावा दूसरा तथ्य अगर हम देखें तो ओमाइक्रोन को डबल होने में है ना, ओमाइक्रोन से कोई व्यक्ति प्रभावित हुआ, अब दूसरा व्यक्ति तीन दिनों के भीतर भीतर प्रभावित हो जाएगा ना, ये है इसकी स्पीड। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए है ना, ये एक स्पष्ट चेतावनी है कि जो भी ओमाइक्रोन से संबंधित बातें हैं वे हमारे आउट ऑफ कंट्रोल हो सकती हैं अगर हमने अगर हमने केयरफुलनेस नहीं दिखाई। माइल्ड सिम्टम्स, हल्के जो लक्षण हमें देखने को मिलते हैं, not with standing, not with standing का मतलब होता है के बावजूद, कि माइल्ड सिम्टम्स के बावजूद इट्स हायर ट्रांसमिसिबिलिटी। देखो ट्रांसमिसिबिलिटी का मतलब होता है संक्रामकता, है ना, वह कितनी जल्दी संक्रमित हो सकता है, कितनी जल्दी फैल सकता है। तो ठीक है, ओमाइक्रोन के जो लक्षण हैं वे हल्के नज़र आते हैं जिन्होंने वैक्सीन लगवा रखी है उन व्यक्तियों में, लेकिन इसकी जो संक्रामकता है वो बहुत ही ज़्यादा है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा संक्रामक है ये। तो इसकी जो ट्रांसमिसिबिलिटी है, हाइयर ट्रांसमिसिबिलिटी है, कैन पॉज, पॉज का मतलब होता है कोई डिफिकल्ट प्रॉब्लम खड़ी करना। अ सीवियर थ्रेट, सीवियर का मतलब है बहुत ही गंभीर, है ना, थ्रेट का मतलब है खतरा। टू हेल्थ केयर सेटिंग्स, कि भाई जो भी हमारी हेल्थ केयर सेटिंग्स है, सुरक्षा से संबंधित जो भी हमारे इंतजाम हैं, उनके लिए एक बहुत ही गंभीर खतरा खड़ा हो सकता है कोरोना वायरस की हाइयर ट्रांसमिसिबिलिटी के कारण। एज, वो इसलिए as a high number of infections within a शॉर्ट टाइम, कि एक बहुत ही छोटे समय में ज़्यादा लोगों को अगर इन्फेक्शन हो जाता है, कुड तो चांसेस बनते हैं, कुड लीड टू, लीड का मतलब है किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में ले जाना, कारण बनना, could lead to more people needing hospitalisation, कि एक छोटे समय में ज़्यादा लोग अगर इन्फेक्टेड हो जाते हैं तो उसके चलते ऐसा हो सकता है, क्या क्या हो सकता है कि ज़्यादा लोग जो है, मोर पीपल जो है नीडिंग, उनको ज़रूरत पड़ सकती है किसकी, हॉस्पिटल की। Could lead to more people needing hospital care, है ना, कि ज़्यादा लोग हॉस्पिटल केयर की ज़रूरत उन्हें पड़ सकती है, है ना। ओवरवेल्म्ड हॉस्पिटल, देखो ओवरवेल्म्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ का बहुत ज़्यादा मात्रा में होना। ओवरवेल्म्ड हॉस्पिटल्स का मतलब ये हुआ कि हॉस्पिटल्स में अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में पेशेंट्स हो जाते हैं तो कैन मेक इट हार्डर, तो यह बात और भी ज़्यादा डिफिकल्ट हो सकती है, है ना। क्या, to provide much needed care, कि जो पेशेंट है, मच नीडेड का मतलब है जिसकी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो वे पेशेंट्स जिनको कि केयर की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है उसे हम उपलब्ध कराने में असफल हो सकते हैं। ओवरवेल्म्ड हॉस्पिटल्स है ना, कि भाई जो अगर ज़्यादा मात्रा में हॉस्पिटल्स में पेशेंट आ जाते हैं तो उनके लिए ये और ज़्यादा मुश्किल हो सकता है कि मरीज को जो मच नीडेड केयर है वो मिल पाए। लीडिंग टू, लीड है ना, लीड टू का मतलब, लीड टू का मतलब होता है किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में ले जाना, कारण बनना। तो अगर हॉस्पिटल्स में ज़्यादा पेशेंट्स हो जाते हैं ना, तो उसके चलते ये हो सकता है, क्या हो सकता है, mounting death, leading to mounting. देखो माउंट का मतलब होता है और ज़्यादा बढ़ा देना किसी चीज़ को, जैसे माउंट प्रेशर, इसका मतलब है दाब और ज़्यादा बढ़ा देना ना, माउंटिंग डेथ। तो हॉस्पिटल्स में अगर ज़्यादा पेशेंट्स हो जाते हैं तो वो कारण बन सकते हैं किस चीज़ का, और ज़्यादा मृत्युएं होने का, है ना, और ज़्यादा मौतें हो सकती हैं ना, मौतें और ज़्यादा बढ़ सकती हैं। The situation can become even more challenging, कि भाई जो परिस्थिति है कैन बिकम, वह और भी ज़्यादा चैलेंजिंग हो सकती है हमारे लिए, और भी ज़्यादा चुनौतीपूर्ण हो सकती है। When health care settings, settings suffer, suffer from staff shortage, कि अगर जो हमारे, आप कह सकते हो जो कि हमारे चिकित्सा क्षेत्र से जुड़ी हुई जो सुविधाएं हैं उनको अगर झेलना पड़े, क्या, staff shortage caused by increasing infections among health care workers, है ना, कि भाई इंक्रीजिंग इन्फेक्शंस की कोरोना वायरस, ये जो ओमाइक्रोन वेरिएंट है इसका जो बढ़ता हुआ प्रभाव है, है ना, इसके चलते यह हेल्थ केयर वर्कर्स जो हैं वो भी प्रभावित हो सकते हैं। तो अगर हेल्थ केयर वर्कर्स भी ओमाइक्रोन की चपेट में आ जाते हैं तो हॉस्पिटल्स जो हैं हमारे, उनमें स्टाफ की कमी पड़ सकती है, और इस, ऐसा अगर होता है तो हमारे लिए परिस्थिति जो है और भी ज़्यादा चुनौतीपूर्ण हो सकती है।
एज सीन, जैसा कि देखा गया, in many hospitals across India. Across का मतलब होता है हर जगह, कि भाई भारत में हर जगह जो हॉस्पिटल्स हैं उनमें जैसा कि देखा गया, पहले भी हम देख चुके हैं इस बात को कि अगर हेल्थ केयर वर्कर्स हैं वे खुद वायरस की अगर चपेट में आ जाते हैं तो उसके चलते स्टाफ शॉर्टेज हो जाती है, और स्टाफ शॉर्टेज हो जाने के कारण जो हमारी हेल्थ केयर सेटिंग्स हैं वे और भी ज़्यादा चुनौतीपूर्ण बन जाती हैं। इंडिया शुड लर्न, भारत को सीखना चाहिए किस चीज़ से, from the hard lessons of the second wave, कि कोरोना वायरस की जो दूसरी लहर थी उसके दौरान जो कठिन सबक हमें मिले उनसे भारत को सीखना चाहिए। स्ट्रिक्टली, स्ट्रिक्टली का मतलब होता है बहुत ही सख्ती से, एडेयर का मतलब होता है फॉलो करना, पालन करना, टू एडेयर के बाद में आता है to preposition. Covid appropriate behaviour, Covid appropriate behaviour का मतलब होता है कोविड अनुकूल व्यवहार। कोविड अनुकूल व्यवहार से मतलब है कि भाई मास्क पहनना है ना, दो गज की दूरी मेंटेन करना, ये सारी बातें है ना, भीड़ भाड़ की जगह में न जाना। तो एडिटोरियल कहता है कि हमें कोरोना वायरस की दूसरी लहर से सबक सीखने चाहिए और जो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर है उसका बहुत ही सख्ती से पालन करना चाहिए, एंड इंक्रीज वैक्सीनेशन कवरेज, और वैक्सीनेशन कवरेज को बढ़ाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग, लोगों को वैक्सीन प्रोवाइड करनी चाहिए। Getting misled by the mild nature, देखो मिसलेड का मतलब क्या होता है, देखो मिसलेड का मतलब होता है भ्रमित हो जाना, गलत डायरेक्शन में चले जाना, उसको बोलते हैं मिसलेड। तो getting misled by mild nature of the disease, कि mild nature of the disease की ओमाइक्रोन वेरिएंट जो है, ठीक है, इसका जो नेचर है, इसकी जो प्रकृति है ना, इसके जो सिम्टम्स देखने को मिलते हैं वो हल्के देखने को मिलते हैं, तो इससे हम कंफ्यूज ना हो जाएं, इससे हम भटक ना जाएं कि अरे नहीं यार ओमाइक्रोन तो जो है हल्की सी है, ज़्यादा सिम्टम्स इसके नज़र नहीं आ रहे हैं ना, तो ज़्यादा चिंता की बात जरूरत नहीं है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। And throwing caution to the wind, ये भी हमारी एक ईडियम है ना, इसको और समझ लेते हैं। Throw caution to the wind, इसका मतलब होता है to behave in a reckless way, जब आप केयरफुल तरीके से व्यवहार नहीं करते हैं ना, जब आप सेंसिबल तरीके से व्यवहार नहीं करते, तब हम इस ईडियम का प्रयोग करते हैं, throwing caution to the wind. इसका मतलब होता है केयर, केयरलेसली बिहेव करना, है ना, बिल्कुल है ना। Will be a dangerous gamble, और अगर हम ऐसा करते हैं, अगर हम केयरफुल तरीके से व्यवहार नहीं करते हैं तो ये बहुत ही खतरनाक जुआ होगा, है ना। गैम्बल का मतलब होता है जुआ। तो एडिटोरियल कहना क्या चाह रहा है, तो एडिटोरियल ने लास्ट में हमें एक चेतावनी दी है कि क्या, कि हमें जो है भटकने की जरूरत नहीं है ना, कि हम जो है, हमें जो है भटकने की जरूरत नहीं है किस चीज़ से, कि ये जो डिसीज़ है, इसके, ये जो ओमाइक्रोन वेरिएंट है, अगर इसके सिम्टम्स हमें माइल्ड दिखाई देते हैं तो इससे बिल्कुल भी भटकने की ज़रूरत नहीं है, हमें बिल्कुल भी लापरवाह होने की ज़रूरत नहीं है ना। Throw caution to the wind, है ना, कि भाई हमें जो है बहुत ही केयरफुल तरीके से व्यवहार करना होगा, है ना, हम केयरलेसली बिहेव नहीं कर सकते, और अगर हम केयरलेसली बिहेव करते हैं तो यह बहुत ही खतरनाक जुआ होगा, यानी कि हम बहुत ही बड़ी रिस्क उठा रहे हैं ना, तो ऐसी रिस्क उठाने की कोई ज़रूरत नहीं है।